हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करेंगे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, टाइटल तो आपने रीड कर ही लिया है। जी हाँ, शेयर होल्डर की लॉटरी लगने वाली है। इस आईटी कंपनी को भूल कर भी अपने हाथों से निकलने मत देना। स्टॉक का नाम आपने देख ही लिया है, Infibeam. ठीक है, तो बात करेंगे Infibeam की लेटेस्ट न्यूज़। और जो लेटेस्ट न्यूज़ की चल रही है, जैसे आपको पता है कंपनी बोनस इशू करने वाली है। ये हाल फिलहाल की न्यूज़ है, एक सत्रह घंटे पहले इसकी खबर आउट हुई है और एक हमारे मित्र ने ये हमारे साथ अपडेट दिया था। तो मैं एक प्रॉपर तरीके से एनालिसिस शेयर करूँगा Infibeam की, क्या स्टॉक को आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए और क्या इसके fundamental analysis है, और चार्ट के माध्यम से जानेंगे best entry price, stop loss and target. हो सके तो हो सके तो वीडियो को अंत तक देख के जाना। अगर आप सोच रहे हो कि इसमें आपको पैसा लगाना है तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए है, अंत तक देखो, मज़ा आने वाला है। तो करते हैं आपकी analysis start, Infibeam share price and Infibeam latest news today. तो दोस्तों, ये मैंने Infibeam का गूगल में चार्ट खोला हुआ है, तो आपको मैं इसमें कुछ बता देना चाहता हूँ। पहले अगर आप अधिकतम चार्ट में क्लिक करते हो दोस्तों, देख सकते हो यहाँ पर 2018 के आसपास स्टॉक में काफ़ी तगड़ा फॉल देखा गया था। ये जो फॉल आया था, ये फॉल क्यों आया था, उसका एक रीज़न था। बहुत ज़रूरी है कि पास्ट में स्टॉक में क्या हुआ है, राइट। फ्यूचर का मल्टीबैगर स्टॉक बनने से पहले पास्ट में स्टॉक में क्या हो रहा है ये हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं आपको शेयर कर देता हूँ कि 2018 के आसपास जो ये करेक्शन आई थी, ये एक, एक तरह का दोस्तों र्यूमर्स था। तो जो अठारह में फॉल आया था, ऑलमोस्ट ये आया था सेवेंटी परसेंट से ऊपर का एक दिन में। तो ये एक तरह का र्यूमर्स था। एक तो पहले देख सकते हो, ये दो हज़ार अठारह का मैंने आर्टिकल खोल रखा है इकोनॉमिक्स टाइम्स का, इसमें क्लियर लिखा हुआ है, ठीक है, crisis seventy percent ahead of AGM, rumours ruling market. ठीक है, र्यूमर्स था, र्यूमर्स की वजह से स्टॉक सेवेंटी परसेंट टूट गया। और इनके जो प्रमोटर्स थे उन्होंने बहुत क्लियर वर्डों में कहा था, जो भी अपडेट था इन्होंने पूरा का पूरा पूरा अपडेट एनएससी और बीएसई को दे दिया था। ये एक तरह का र्यूमर्स था और र्यूमर्स की वजह से स्टॉक काफ़ी नीचे गिर गया था। तो दोस्तों आप बोल सकते हो कि 2018 के आसपास जो जो फॉल देखने को मिला था आपको सेवेंटी परसेंट का, वो एक तरह का फेक आप बोल सकते हो कि एक र्यूमर्स के बेसिस में स्टॉक गिरा था, राइट। और आप बोल सकते हो कि वो एक तरह का अपॉर्चुनिटी थी, लोगों ने उसको अपॉर्चुनिटी को कैश किया। और 2020 में स्टॉक ने मेरे ख्याल से पच्चीस रुपये का लो लगाया, पच्चीस छब्बीस रुपये का, वहाँ से स्टॉक ऑलमोस्ट नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास आज ट्रेड कर रहा है और वहाँ से ऑलमोस्ट चार गुना हो चुका है। तो आप जानते हैं कि स्टॉक को चार गुना जो स्टॉक हो चुका है कि हमको स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए या नहीं करके चलना चाहिए। तो दोस्तों बात करते हैं Infibeam Share News. तो दोस्तों इसकी जो लेटेस्ट खबर आप देख सकते हो दोस्तों, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। अभी हाल फिलहाल इसके रिजल्ट आउट हुए q3 के और नेट प्रॉफिट इसका अप हुआ है ट्वेंटी सेवन परसेंट और इन्होंने वन टू वन का बोनस भी इशू किया है। और ये डेट क्या है बोनस इशू की, अब इसमें अभी कोई ऐसी कोई डेट मेंशन नहीं की गई है, राइट।
आ, इन्होंने लिखा है कि Bonus Share इशू होगा एंड इसकी जो रिकॉर्ड डेट है will be announced later. तो जो उसकी रिकॉर्ड डेट है वो अभी अनाउंस नहीं हुई है, तो चाहो तो आप स्टॉक को अभी बाय करके चल सकते हो या बाद में बाय करके चल सकते हो जिस दिन इसकी अनाउंसमेंट डेट आएगी। तो अगर जब अनाउंसमेंट डेट से पहले अगर आप स्टॉक को आप बाय कर लेते हो तो डेफिनेटली आपको इसका वन टू वन का बोनस मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप अनाउंसमेंट के बाद करते हो तो डेफिनेटली ये ना मिले। और तो आगे हमें देख लेते हैं स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए, इसके fundamental analysis कर लेते हैं, साथ में इसका स्टॉक चार्ट देख लेते हैं एक बार हमें क्या करना चाहिए स्टॉक में। बीम के बारे में पूरा खोला हुआ है, तो जैसे आपको पता है ये, ये एक आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी है। इसका मार्केट कैप 6000 करोड़ के आसपास का, करंट प्राइस चल रहा है 91 के आसपास, हाई लो अगर आप चेक करते हो 97.25 के आसपास है। और कंपनी एक अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रही है 0.11 के आसपास, राइट। और देख लेते हैं स्टॉक में और क्या है। और और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो एक company almost debt free company है। अगर आप एक ऐसी कंपनी को ढूंढ रहे हैं जो आपको बोनस दे रही है, जो और कंपनी डेट फ्री है, डेफिनेटली आप स्टॉक में बेट लगा सकती हो। दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ Infibeam share holding pattern, तो देख सकते हो आपके सामने मैंने इसका share holding pattern खोला हुआ है। प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी कम है, 33% के आसपास प्रमोटर्स को होल्ड कर रहे हैं, मतलब काफ़ी कम प्रमोटर की होल्डिंग है। एक थोड़ा ये नेगेटिव है स्टॉक के लिए। बाकी इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग आप देख सकते हो, एफ आई आई की होल्डिंग ऑलमोस्ट 9% के आसपास एफ आई आई इसको होल्ड करते हैं। बाकी थोड़ी बहुत रिटेल की भी होल्डिंग है हमारे 59% के आसपास। तो डेफिनेटली आप बोल सकते हो कि फ्यूचर में जैसे जैसे प्राइस में प्राइस बढ़ेगा, अच्छी न्यूज़ आने लगेगी स्टॉक के फेवर में, तो डेफिनेटली जो प्रमोटर्स है वो स्टॉक को पब्लिक से बाय करना स्टार्ट करने लगेंगे, राइट। तो डेफिनेटली आप पैसा लगा सकते हो, ठीक ठाक है। और देख लेते हैं स्टॉक में और क्या है। दोस्तों मैंने इसके profit and लॉस खोल रखे हैं, तो मैंने जो profit and लॉस खोल रखे हैं ये खोल रखे हैं ईयरली बेसिस में। क्वार्टरली प्रॉफिट्स के काफ़ी ज़बरदस्त आए, तो डेफिनेटली आप इसमें पैसा लगा सकते हो। बाकी बात करते हैं कि ईयरली बेसिस में क्या हो रहा है, तो देख सकते हैं, सीधा बात करना दोस्तों इसके, अ, नेट इनकम की, ठीक है दोस्तों। नेट इनकम आप देख सकते हो एफ आई सेवनटीन में 40 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, एफ आई एटीन में ये 88 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, एफ आई नाइनटीन में इसका जो प्रॉफिट था 127 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट इसको था। और एफ और दोस्तों देख सकते हो एफ आई ट्वेंटी में इसका जो प्रॉफिट है 107 करोड़ के आसपास का हुआ है। तो मतलब आप बोल सकते हो कि, तो दोस्तों देख सकते हो प्रॉफिट में एक लगातार ग्रोथ नजर आ रही है नेट इनकम में। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को आप रडार में रख सकते हो। फ्यूचर में आपको एक मल्टी बैगर स्टॉक ये साबित हो सकता है और आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। लास्ट में बोलूँगा मेरा स्टॉक का चार्ट भी देख के चले जाना, जहाँ पर आपको पता चलेगा कि आपको क्या स्टॉप लॉस लगाना है, क्या टारगेट लगाना है एंड एंट्री प्राइस क्या होना चाहिए आपका जो सबसे बेस्ट रहेगा, तो वो भी आप एक डेफिनेटली चेकआउट कर लेना। और देख लीजिए स्टॉक में और क्या अच्छा है दोस्तों।
दोस्तों ये देख सकते हो मैंने ये आपके क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे। तो क्वार्टरली जैसे मैंने आपको बताया, इसकी रेवेन्यू दिसंबर में एक सौ सत्तानवे करोड़ के आसपास थी, जो जो लगातार इंक्रीज हो रही है। तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रख सकते हो। क्वार्टरली बेसिस में स्टॉक का प्रॉफिट काफ़ी अच्छे हैं। तो दोस्तों ये बात हो गई इसकी फंडामेंटल एनालिसिस की। फंडामेंटल एनालिसिस में बोलना चाहूँगा, ओवरऑल कंपनी की स्टोरी काफ़ी बढ़िया है, डेफिनेटली आप इसमें पैसा लगा सकते हो। कंपनी के प्रॉफिट है, ठीक है, अच्छे अच्छे खासे कंपनी के प्रॉफिट है, डेफिनेटली पैसा लगाया जा सकता है। एक नेगेटिव पॉइंट इसमें दोस्तों ये है कि आ, कंपनी के प्रमोटर्स काफ़ी लो है, ठीक है। लेकिन हाँ, जैसे टाइम बढ़ेगा मुझे लगता है कि कंपनी के प्रमोटर डेफिनेटली स्टॉक पब्लिक से बाय करना स्टार्ट कर देंगे और कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। डेफिनेटली आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो। कंपनी हाल फिलहाल में बोनस भी इशू कर रही है। अब बात करते हैं Infibeam Share का चार्ट एनालिसिस। तो देख सकते हो मैंने चार्ट खोला हुआ है, ये वीकली चार्ट है। दोस्तों मैंने Infibeam का वीकली चार्ट खोला हुआ है, तो आप देख सकते हो कि मैंने एक रेंज बना रखी है। ये स्टॉक अभी एक रेंज में, टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है 96 और 73। तो दोस्तों एक टाइट रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली इस रेंज का जैसे ब्रेकआउट होगा 97, ठीक है, 97 के स्टॉक उसके ऊपर स्टॉक लगा, मुझे लगता है डेफिनेटली पागल हो जाएगा। पागल मतलब एक आपको अच्छी रिटर्न देके जा सकता है 97 के ऊपर। तो देखो अगर आप चाहो तो स्टॉक को करंट मार्केट प्राइस में कल बाय करके चल सकते हो, या आप वेट करो 97 का ब्रेकआउट का। लेकिन मुझे लगता है कि 97 का ब्रेकआउट होगा ना तो आपको मिलेगा नहीं ये स्टॉक। तो आप क्या करो, आप कल ही मार्केट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। और अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप इसी रेंज का इसी रेंज का स्टॉप लॉस लगाओ। तो ये रेंज बन रखी है लास्ट या लास्ट ऑलमोस्ट चार से पाँच महीने की ही आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। मतलब जो आपका स्टॉप लॉस निकल के आता है इसमें वह है सत्तर रुपये के नीचे। अगर स्टॉक सत्तर रुपये के नीचे चले जाता है डेली कैंडल में तो ये आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और डेफिनेटली आपको लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक से एग्जिट कर लेना चाहिए। हाँ, अगर आपको फ्यूचर में दोबारा अपॉर्चुनिटी मिलती है सेम प्राइस में 96 और 92 के ऊपर, तो डेफिनेटली आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। ठीक है भाई, तो भाई मेरे हिसाब से भाई करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो, लेकिन अगर आप चाहो तो 97 का भी वेट कर सकते हो और आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 70 के नीचे डेली बेसिस में, राइट। दोस्तों बात करते हैं Infibeam Share price target. तो देख सकते हो मैंने मंथली चार्ट खोला हुआ है, तो पहला टारगेट निकल के आता है मेरा एक सौ चालीस रुपये का और दूसरा टारगेट मेरा है दो सौ सैंतीस रुपये का। ठीक है, पहला टारगेट है 140, दूसरा टारगेट है दो सौ सैंतीस का। ठीक है, तो भाई डेफिनेटली तो भाई ये थे आपके Infibeam Share के टारगेट। तो भाई मेरे हिसाब से डेफिनेटली आपको स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए। कंपनी बोनस इशू करने वाली है, कंपनी के प्रॉफिट अच्छे हैं, डेफिनेटली आपसे पैसा लगा सकते हो। एक आईटी सॉफ्टवेयर कंपनी ये है और आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न देखिए देखे जा सकता है। सत्तर के नीचे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, 92 में आप बाय करके चल सकते हो। पहला टारगेट एक सौ इकतालीस का है, दूसरा टारगेट दो सौ सैंतीस का है। डेफिनेटली आप इस पर पैसा लगा सकते हो। तो ये था आपका Infibeam share price today and Infibeam share target. आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ आएगा। समझ आएगा लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। शेयर कहाँ करोगे? फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप में। चलो आपका कोई भी सुझाव है कमेंट करके नीचे बता सकते हो, डेफिनेटली मैं रिप्लाई कर दूंगा। मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.